नमस्कार, एग्जाम happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी सहायक अध्यापकों के आकलन परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो दोस्तों हम बताते चले, यदि आप JHARKHAND में sahaykadhyapk आकलन परीक्षा की तैयारी में 101% सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको हम बता दें यहाँ पर तैयारी जो है आपको पाठ्यक्रम पर आधारित सारे प्रश्नों को करना होगा। अब हम आपको बता देते हैं, आपको जाना है दिल्ली और आपने पकड़ लिया है बनारस का ट्रेन, तो आप पीछे ही रह जाओगे, ठीक है, आगे नहीं जा पाओगे। तो उसी तरह से आप लोग क्या कर रहे हैं कि पाठ्यक्रम पर आधारित एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के प्रश्नों को तो पढ़ ही नहीं रहे हैं और सिर्फ यहाँ पर बाजारू चीज़ें लेकर के पढ़ रहे हैं और सिर्फ दूसरे चैनल से जा करके एसएससी और जेएसएससी के क्वेश्चंस को आप देख रहे हैं। यहाँ से कुछ नहीं होने वाला है, आप जहाँ के तहाँ ही रह जाएंगे। आपको करना क्या है, तो आप अगर नहीं भी जुड़ते हैं किसी से तो आप सिर्फ टेक्स्ट बुक को पढ़िए। देखिए JAC ने स्पष्ट कह दिया है कि पाठ्यक्रम पर सारे आधारित प्रश्नों को ही पूछा जाएगा। अब इसके बाद भी बहुत से लोगों का कहना है कि पाठ्यक्रम का सिलेबस दिया है क्या, तो पाठ्यक्रम का सिलेबस है, JAC की किताब बनी हुई है, JAC ने ही किताब को दिया है, तो आपको पाठ्यक्रम देखना है तो आप सही ट्रेन को पकड़ें, सही जगह पर जाएं और सही रणनीति में सही समय पर तैयारी करें, नहीं तो सब कुछ धरा के धरा रह जाएगा। तो आपको हम बता देते हैं, यहाँ पर इस चैनल पर यदि आप जुड़ते हैं तो आपको सब कुछ मिल रहा है, वही जो JAC मॉडल पर आधारित है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ एक रुपये में जुड़ करके आप यहाँ पर सारे पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्नों को देख सकते हैं और JAC मॉडल पर आधारित प्रश्नों को देख सकते हैं, जो कि कहीं भी किसी भी और किसी भी चैनल पर यह उपस्थित नहीं है। अब आपकी बारी है कि आप क्या डिसाइड करते हैं। अगर डिसाइड करते हैं तो अभी हमारे मोबाइल नंबर पर संपर्क कीजिए और यहाँ पर जुड़ जाइए, जिससे कि आपको किसी भी प्रकार का धोखा ना हो और आप यहाँ पर आकलन परीक्षा में पास करके एक दिन अस्थायी शिक्षक बन सकें। तो
अर्थ है मोक्ष प्राप्त होना, ज्ञान, विनाश या प्रलय, ठीक है। तो वेद शब्द का अर्थ क्या होता है? तो वेद जो होता है उसका सबसे महत्वपूर्ण अर्थ जो इसमें माना जाता है वो होता है वेद का अर्थ ज्ञान होता है, ठीक है। वेदों की संख्या कितनी है? वेदों की संख्या कितनी है? ये आपका देखना है ना, ये सारा टेक्स्ट बुक का है और ये जो है आपका बिहार जो आकलन हुआ था उसमें पूछा गया भी प्रश्न है। तो देखिए किताब से ही सारे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, बस ओनली फॉर आपकी आवश्यकता है किताब से देखने की, नहीं तो आप जिधर तिधर के जाकर के नोट्स देख रहे हैं तो ये आपको नुकसान में डालने वाला है। तो आप सारे टेक्स्ट बुक का यहाँ मॉडल पर आधारित प्रश्नों को जरूर देख लेंगे और परचेज करके जरूर पढ़ लेंगे एक बार, ठीक है। वेदों की संख्या कितनी है? तीन, चार, दो या एक? तो वेदों की संख्या है चार, ठीक है। अगला है, सबसे पुराना वेद कौन है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद या अथर्ववेद? सबसे पुराना वेद कौन है? तो सबसे पुराना वेद जो माना जाता है वो आपको ऋग्वेद को माना जाता है, ठीक है। सबसे ऋग्वेद, ऋग्वेद में कितने मंडल है? नौ, दस, ग्यारह या बारह? तो ऋग्वेद में जो है आपका दस मंडल है। ऋग्वेद में मंडल संख्या कितनी है? दस है। अगला जो प्रश्न है आपका, ऋग्वेद में कितनी प्रार्थनाएं हैं? सूक्त है। ऋग्वेद में कितनी प्रार्थनाएं हैं जिसको हम लोग सूक्त के नाम से जानते हैं वो कितना है? दस सौ बीस, दस सौ तीस, दस सौ चालीस या दस सौ अट्ठाईस। इसका राइट आंसर हो जाएगा दस सौ अट्ठाईस या एक हजार अट्ठाईस प्रार्थनाएं या सूक्त है ऋग्वेद में। ऋग्वेद की भाषा है हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत या तमिल। तो ऋग्वेद की भाषा क्या है? ऋग्वेद की भाषा जो है आपका संस्कृत है। ऋग्वेद की भाषा क्या है? संस्कृत है। ऋग्वेद का सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन है? देखिए इस प्रश्न को आप देख लीजिएगा, ये यूपी, एमपी, बिहार और झारखंड सभी परीक्षाएं में अब तक एक हज़ार एक से ज़्यादा बार पूछा गया है, ठीक है। ऋग्वेद की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी कौन है? तो ऋग्वेद की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी जो है वो आपकी है यहाँ पर सिंधु, ठीक है। अगला है, ऋग्वेद में किस नदी का उल्लेख एक बार हुआ है? गंगा, जमुना, सिंधु या रावी, ठीक है। तो ऋग्वेद की किस नदी का उल्लेख एक बार हुआ है? गंगा, जमुना, सिंधु या रावी। तो ऋग्वेद में जो है गंगा नदी का एक बार उल्लेख हुआ है, ठीक है। ऋग्वेद में गंगा नदी का एक बार उल्लेख हुआ है। ऋग्वेद में किस नदी का तीन बार उल्लेख हुआ है? गंगा, यमुना, सरस्वती या सतलज। तो ऋग्वेद में जो है किस नदी का तीन बार उल्लेख हुआ है? तो ऋग्वेद में यहाँ पर जो है आपका यमुना नदी का तीन बार उल्लेख किया गया है। ये भी प्रश्न आपका एमवीवीआई प्रश्न है, बहुत बार आया हुआ है ये। और किस नदी का एक बार उल्लेख है, तीनों को देख लीजिएगा। और सारे क्वेश्चन आपका कहाँ, तो टेक्स्ट बुक का, इसलिए टेक्स्ट बुक का पाठ्यक्रम पर यहाँ जितने नोट्स मिल रहे हैं आप लोग एक बार अवश्य देख लीजिएगा। ऑनलाइन आपको नोट्स सिर्फ तीस रुपये में मिल जा रहा है, तो आप खरीद के यहाँ से पढ़ सकते हैं, नहीं तो फिर पछतावा हो जाएगी। ऋग्वेद काल के लोगों का मुख्य भोजन क्या था? जौ, गेहूं, धान, दाल, धान या कोई नहीं। तो ऋग्वेद काल के लोगों का मुख्य भोजन जो है वो जौ और गेहूं है। अगला है, ऋग्वेदिक काल के लोगों का मुख्य आजीविका क्या था? कृषि, पशुपालन, चारागाह या पर्यटक। ऋग्वेदिक काल के लोगों का मुख्य आजीविका क्या था? कृषि, पशुपालन, चारागाह या पर्यटक, ठीक है। तो ऋग्वेदिक काल के लोगों का मुख्य भोजन तो वो आपका पशुपालन था। ऋग्वेदिक काल में किस पशु का अधिक महत्व दिया जाता था? ऋग्वेदिक काल में किस पशु का अधिक महत्व दिया जाता था? गाय, बैल, भेड़ या बकरी। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर गाय ना। ऋग्वेदिक काल में गाय का सबसे अधिक महत्व दिया जाता था। ऋग्वेदिक काल के शासन व्यवस्था का सबसे छोटा स्तर कौन था? ग्राम, बीस, जन या कुल। तो देखिए इसका होता है कुल बीस ग्राम ना, कुल जन बीस ग्राम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कुल। ऋग्वेदिक काल का सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन थे? ऋग्वेदिक काल का सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन थे? इंद्र, अग्नि, यम या सोम। तो ऋग्वेदिक काल का सबसे अधिक महत्वपूर्ण देवता जो थे वो आपको इंद्र को सबसे महत्वपूर्ण देवता माना गया है। इमाम गांव वर्तमान में किस राज्य में है? महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल या आंध्र प्रदेश। तो इमाम गांव जो है ये बहुत ही बड़ा था और ये किस राज्य में था? तो ये आपका वर्तमान में जो है महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। ये भी प्रश्न एम वी आई है आपका। महापाषाण का अर्थ क्या होता है? पत्थर, छोटा पत्थर, बड़ा पत्थर या कोई नहीं, ठीक है।
तो महापाषाण का जो अर्थ होता है वो होता है सबसे बड़ा पत्थर, ठीक है। सबसे
नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? कालाशोक, सिकंदर, महापद्मनंद या धनानंद, ठीक है। तो नंद वंश का अंतिम जो शासक था वो देखिए आपको था धनानंद, ठीक है। कौन है? नंद वंश का अंतिम शासक धनानंद था। मौर्य वंश का स्थापना किसने किया? बिंबिसार, चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय या चंद्रगुप्त मौर्य, यानी मौर्य वंश का स्थापना किसने किया? तो मौर्य वंश का जो संस्थापक थे जिसने स्थापना किया उनका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य थे। चंद्रगुप्त मौर्य ने किसकी सहायता से धनानंद की हत्या कर मौर्य वंश का स्थापना किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत बार आया हुआ है। किसकी सहायता से? तो वो थे चाणक्य, वो थे कौटिल्य, जिसकी सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य ने यहाँ पर धनानंद की हत्या कर मौर्य वंश का स्थापना किए थे। अगला है, सर्वप्रथम आम चुनाव कब हुए? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी, उन्नीस सौ बावन ईस्वी, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी या उन्नीस सौ चौवन ईस्वी। तो सर्वप्रथम आम चुनाव कब हुए? ये भी एक हज़ार एक बार प्रश्न पूछा गया है और आपके लिए भी एम वी वी आई है। तो उन्नीस सौ बावन ईस्वी इसका राइट आंसर होगा। उन्नीस सौ बावन ईस्वी में प्रथम आम चुनाव हुआ था। समस्त भारत 16 बड़े महाजनपदों में विभाजित था, यह जानकारी किस ग्रंथ से मिलती है? बौद्ध ग्रंथ के अंगुत्तर निकाय से, जैन ग्रंथ भगवती सूत्र से, ए और बी दोनों या डी कोई नहीं। ये कमेंट आपके लिए है, आप हमें जरूर बताएंगे। इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर कोई नहीं। इसमें से कौन से महाजनपद में राजतंत्रीय महाजनपद थे? यानी जो 16 महाजनपद थे उसमें कुछ राजतंत्रीय महाजनपद थे जहाँ पर राजा का अधिकार था, वो कौन थे? मगध, कौशल, वत्स या सभी। तो इसका राइट आंसर इसमें से होगा सभी, यानी इनमें से सभी जो थे ये राजतंत्रीय महाजनपद।
कौन कौन युद्ध किया? पानीपत का प्रथम युद्ध, खानवा का युद्ध, चंदेरी का युद्ध, घाघरा का युद्ध या सभी। तो आपको बता दें, देखिए युद्ध सेक्शन ऐसा है जहां से एक न एक प्रश्न आपको हमेशा छपेगा और युद्ध सेक्शन के लिए आपको हमने सारा ट्रिक बना दिया है। आप युद्ध को देखना चाहते हो सारा युद्ध को हमने ट्रिक से बताया है। तो आप हिस्ट्री सेक्शन के अंतर्गत हमसे जुड़ जाइएगा, जिसमें हिस्ट्री का पूरा जो है यहाँ पर ट्रिकी वाइज आपको सारा नोट्स दे दिया जाएगा। तो इसका हम अभी प्रश्न के बाद इसका देखिए हम यहाँ पर आपको ट्रिक भी देने वाले हैं, तो आप वीडियो के अंत तक जब जुड़े हुए रहिएगा तो आपको ट्रिक भी मिल जाएगा सारा युद्ध का, इसमें जो मुगल साम्राज्य का युद्ध किया गया था, ठीक है, सभी का, तो वो आप देखने के लिए जुड़े हुए रहिएगा, बने हुए रहिएगा। तो बाबर ने कौन कौन युद्ध किया था, इसका सब, इसका राइट आंसर हो जाएगा सभी ना। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? 1526, 1527, 1528 या कोई नहीं। तो पानीपत का प्रथम युद्ध जो है आपका 1526 ईस्वी में हुआ था। खानवा का युद्ध कब हुआ? 1526, 1527, 1528 या 1529। तो 1527 ईस्वी में हो जाएगा। चंदेरी का युद्ध कब हुआ? 1526, 1527, 1528 या 1529। तो चंदेरी का युद्ध हुआ देखिए आपका 1528 ईस्वी में। कब हुआ था? 1528 ईस्वी में। घाघरा का युद्ध कब हुआ? 1526, 1527, 1528 या 1529। तो घाघरा का जो युद्ध हुआ वो 1529 ईस्वी में हुआ।
देखिए यहाँ पर हमने एक फार्मूला आपको ट्रिक बना दिया है कि बाबर द्वारा कौन-कौन युद्ध किया गया है, महत्वपूर्ण युद्ध को कैसे आप याद रखिएगा। तो देखिए एक बार एक पान के दुकान पर खड़े थे, ठीक है, उसका नाम था, जो पान खा रहा था वो बाबर। क्या नाम था? बाबर। तो बाबर को एक दोस्त ने कहा, अरे बाबर पान खो और चल घर, ठीक है। क्या कहा? पान खो और चल घर। तो यह पर जो है पूरा बाबर के युद्ध का जीवनी आपको याद हो जाएगा। कहाँ पर? बाबर पान खो और चल घर। तो देखिए यही चीज लिखा हुआ है, बाबर ना, क्या लिखा हुआ है? पान खा चल घर। पान से हो गया देखिए पानीपत का प्रथम युद्ध, खा से देखिए हो गया खानवा का युद्ध, और चल में च से चंदेरी का युद्ध, और घर में घ से घाघरा के युद्ध हो गया। समझ गए? यह चार गो युद्ध देखिए बाबर किया था, पान खा चल घर से याद रख लीजिएगा, यह चार गो युद्ध बाबर किया था, ठीक है। पानीपत का प्रथम युद्ध, खानवा का युद्ध, चंदेरी का युद्ध और घाघरा का युद्ध, समझ गए। अब देखिए ये कब कब हुआ इहो याद कर लीजिए ना, इहो आता है। तो देखिए 1526 से स्टार्ट कीजिएगा ना, तो 1526 ईस्वी में पानीपत का युद्ध, फिर 27 ईस्वी में खानवा का युद्ध, फिर 28 ईस्वी में चंदेरी का युद्ध, और फिर 29 में घंघरा, घंघरा, घाघरा का युद्ध। देख लिए। तो ऐसे ही वाला सारा एकदम ट्रिक याद कर लीजिएगा। 26 पान खो और चल घर, अरे बाबर पान खा के चल घर, ये कह रहे हैं, ठीक है। तो इससे याद हो गया। अब देखिए एक चीज और याद रखिएगा कि बाबर सब युद्ध में जीता है। ये जितना युद्ध हुआ बाबर और बाबर पानीपत का युद्ध हुआ उसमें भी बाबर का जीत, खानवा के युद्ध में बाबर जीता, चंदेरी के युद्ध, घाघरा के सब युद्ध में बाबर विजयी रहा। तो कभी पूछता है कि पानीपत के युद्ध में विजयी कौन रहा, खानवा के युद्ध में विजयी कौन रहा, चंदेरी के युद्ध में विजयी कौन रहा, घाघरा के युद्ध में विजयी कौन रहा, तो और सब में मारिए ना बाबर, सब में मार दीजिएगा, ठीक है। बाबर ने अपनी आत्मकथा लिखा है बाबरनामा, अकबरनामा, जहाँपनाह या रेहला में, किस में लिखा है? तो बाबर ने अपनी आत्मकथा जो है वो लिखा है बाबरनामा में, ठीक है। तुझके ए बाबरी या बाबरनामा उसी को जाना जाता है। बाबरनामा किस भाषा में लिखा गया? ईरानी भाषा, तुर्की भाषा, फ्रांसीसी भाषा, इराकी भाषा। तो बाबर देखिए तुर्क का था और तुर्की भाषा में लिखा गया है, तुर्क का और तुर्की भाषा में लिखा गया है, ठीक है। बाबर किस शैली का जन्मदाता था? तो बाबर ने एक शैली का जन्म दिया जिसको क्या कहते हैं, मुबैयान नामक पद शैली, मुबी पद शैली, लाइव पद शैली या कोई नहीं। तो बाबर ने जिस पद शैली का जन्मदाता माना जाता है उसको हम लोग कहते हैं मुबैयन पद शैली। क्या कहते हैं उसको? मुबैयन पद शैली का कहा जाता है, ठीक है। अगला है बाबर के मृत्यु के बाद मुगल साम्राज्य की गद्दी पर कौन बैठा? बाबर के मृत्यु के बाद मुगल साम्राज्य की गद्दी पर कौन बैठा? अकबर, हुमायूं, जहांगीर या शाहजहां, ठीक है। तो बाबर की मृत्यु के बाद मुगल साम्राज्य की जो गद्दी पर बैठा वो यहाँ पर आपका कौन था? तो इसके लिए भी एक ट्रिक आपको बता देते हैं, ठीक है। मुगल साम्राज्य के जो बादशाह हुए उसका कौन कौन कैसे कैसे आया याद रखिए। भाजपा जाने हैं, भाजपा के जानते हैं आप लोग, जानते होंगे ना। तो भाजपा के शो में चलना है, याद रखिएगा। केकर शो में चलना है आज? भाजपा के शो में, तो भाज शो याद रखिएगा, ठीक। तो पहले आया देखिए बाबर, फिर आ गया देखिए हुमायूं, फिर आ गया देखिए अकबर, फिर आ गया देखिए जहांगीर, और फिर आ गया शाहजहां और लास्ट हो गया औरंगजेब। समझ गया, एकदम दिमाग में रख लीजिएगा। तो बाबर के बाद जब मृत्यु होगा तो कौन बैठेगा? हुमायूं बैठेगा। हुमायूं के मृत्यु होगा तो कौन होगा? अकबर बैठेगा। अकबर के बाद कौन बैठेगा? जहांगीर बैठेगा। जहांगीर के बाद कौन बैठेगा? शाहजहां। और शाहजहां के बाद औरंगजेब। एकदम ऐसी याद रखिएगा, भाजपा के शो में चले रहा हूँ। तो बाबर के मृत्यु बाद मुगल साम्राज्य की गद्दी पर कौन बैठा? तो ये क्या हो जाएगा बताइए? हुमायूं हो जाएगा, हो जाएगा ना।
मुगल साम्राज्य का ऐसा एकमात्र शासक कौन था जिसने अपने भाइयों में साम्राज्य का बंटवारा किया? देखिए मुगल साम्राज्य में कोई ऐसा बादशाह नहीं हुआ था जो अपने भाइयों के बीच में संपत्ति को बांटा था। सिर्फ यहाँ पर हुमायूं एक ऐसा बादशाह था जो बहुत ही दयालु था और दयालु होने के कारण जो है अपने भाइयों के बीच साम्राज्य का बंटवारा कर दिया था और उसकी हाल का हार का भी यही कारण बना था, समझ गए। तो वो कौन था? हुमायूं था, ठीक है। चलिए हुमायूं का सफलता का सबसे बड़ा कारण क्या था? तो अभी ये बता दिए, भाई के बीच साम्राज्य का बंटवारा करना हुमायूं की असफलता का देखिए सबसे बड़ा कारण था ना। अगला प्रश्न है, चौसा का युद्ध किनके किनके बीच हुआ? ठीक है, देखिए तो हुमायूं का ज्यादा युद्ध जो हुआ है वो शेरशाह के बीच हुआ है। किसके बीच हुआ है? शेरशाह के बीच ही हुआ है और शेरशाह के डर से ये जो भाग गया था, समझ गए। तो शेरशाह और बाबर के बीच, शेरशाह और हुमायूं के बीच, शेरशाह और अकबर के बीच, या कोई नहीं। तो चौसा का युद्ध हुआ किसके बीच बताइए? तो शेरशाह और हुमायूं के बीच होगा ना। हुमायूं अभी चल रहा है तो शेरशाह हुमायूं के साथ लड़ेगा। चौसा का युद्ध हुआ में किसका जीत हुआ? तो देखिए से हुमायूं दोनों बार हारा, बाबर सब में जीता लेकिन हुमायूं सब में हारा, ठीक है। तो यहाँ हारा तो कौन हारा? तो हुमा चौसा का युद्ध, कनौज का युद्ध, ये सब हुमायूं और शेरशाह के बीच में ना हुआ, तो कौन हारा बताइए? तो हुमायूं हार गया, हुमायूं हारा, यही ना हारा। और जीत किसका हुआ? तो शेरशाह का हुआ। तो यहाँ पूछा जीत किसका हुआ? तो शेरशाह का। हार किसका हुआ? तो हुमायूं का। चौसा का युद्ध कब हुआ? तो देखिए एक और ट्रिक बता दे रहे युद्ध वाला, युद्ध वाला सब ट्रिक भी हम आपको दे देंगे, बस लास्ट तक बनल रहिएगा, ठीक है। पंद्रह सौ छत्तीस, पंद्रह सौ सैंतीस, पंद्रह सौ उनचालीस या पंद्रह सौ चालीस। तो यहाँ पर चौसा का युद्ध जो हो गया वो आपका पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हो गया, ठीक है, पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी। बिलग्राम या कनौज का युद्ध कब हुआ? पंद्रह सौ उनचालीस, पंद्रह सौ चालीस, पंद्रह सौ इकतालीस, पंद्रह सौ बयालीस। तो बिलग्राम या कनौज का जो युद्ध हुआ ना वो पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में हुआ, ठीक है। हुमायूं युद्ध में हारने के बाद किस ओर भागा? देखिए दो बार जो है हुमायूं जो है शेर खा शेरशाह से हार गया, हार गया तो अब डर गया था, डर के वो भागा। कहाँ भागा? ईरान की ओर, इराक की ओर, कुवैत की ओर, कहीं नहीं ना ना भाग गया था। कहाँ भागा? ईरान की ओर भागा, ठीक है। अब देखिए हुमायूं की मृत्यु कैसे हुई? घोड़े से गिरने के कारण, दिलपनाह नगर से, या पुस्तकालय की सीढ़ी गिरने के कारण, या कारण, तो कोई कारण, किसके कारण? तो देखिए हुमायूं जो था ना वो बहुत जो था नमाज पढ़ता था, तो नमाज का समय हो गया था और वो बैठा था शेरमंडल पुस्तकालय में बैठा हुआ था, पुस्तक पढ़ रहा था। एक बैगे जब नमाज के हॉर्न बजाना तो वो उतरने लगा बका के होकर पैर सीढ़ी में फंसा और वहीं से गिर गया। गिरने के बाद उसका मृत्यु हो गया। तो वही चीज़ कहल जाता है पुस्तकालय के शेरमंडल पुस्तकालय के सीढ़ी से गिरने के कारण हो गया था हुमायूं की मृत्यु, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर यहाँ लिखा हुआ है पंद्रह सौ छप्पन इसमें दिलपनाह नामक इमारत के पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने से उसकी मृत्यु हो गई थी। हुमायूं द्वारा कि देखो क्या कौन कौन युद्ध किया गया है, देख लीजिए। हुमायूं चौक से लिख दिया था शेरशाह, बताइए बहुत ही विद्वान था हुमायूं, कैसे चौक से लिखा शेरशाह ना, तो हुमायूं चौक से लिखा, चौ से देखिए चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी और क से देखिए कनौज का युद्ध पंद्रह सौ चालीस ईस्वी, ठीक है। और हुमायूं और शेरशाह लिखल है, तो देखिए ये युद्ध हुआ जो हुआ था हुमायूं और शेरशाह के बीच हुआ था, यही चीज़ है, हुमायूं और शेरशाह के बीच हुआ। और शेरशाह इतना बलिष्ठ था कि शेरशाह हर बार हुमायूं को हराया, ये हर बार हारा, दोनों बार चौसा के युद्ध में भी हारा और कनौज के युद्ध में भी हारा। तो शेरशाह दोनों में विजयी रहा और ये हारा, हारा तो ये भागा के ने, ईरान की ओर भाग गया, ठीक है। तो लिखा हुआ है हुमायूं को दोनों युद्ध में हार का सामना करना पड़ा। दोनों युद्ध हुमायूं और शेरशाह के बीच हुआ था और शेरशाह दोनों युद्ध में विजयी हुआ था। हुमायूं के बाद मुगल साम्राज्य का शासक कौन बना था? आपको तो बता ही दिए हैं, ट्रिक बताए हैं ना, भाजपा के रैली में चलना है। जब मुगल साम्राज्य पढ़ना है तो भाजपा के रैली में चलिएगा, तब पता चलेगा मुगल साम्राज्य। तो बाबर, हुमायूं, हुमायूं के बाद क्या बैठेगा? तो देखिए अकबर आ रहा है नाम ना, तो अकबर कौन बैठेगा? अकबर बैठेगा, ठीक है। तो अकबर हो गया। अकबर कितने वर्ष की अवस्था में राजगद्दी पर बैठा? बारह वर्ष, तेरह वर्ष, चौदह वर्ष या पंद्रह वर्ष, ठीक है। तो अकबर तेरह वर्ष की अवस्था में राजगद्दी पर बैठा। अपने पिता हुमायूं के मृत्यु के समय अकबर कहाँ रह रहा था, ठीक है। जब पिता का मृत्यु हुआ था हुमायूं के, तो कहाँ रह रहा था अकबर, ठीक है। पंजाब के कलानौर में, हरियाणा के भटिंडा में, गुजरात के गांधीनगर में या कोई नहीं। तो देखिए उस समय जो यहाँ पर हुमायूं की मृत्यु के समय अकबर जो था वो कहाँ रह रहा था? तो पंजाब के कलानौर नामक स्थान में रह रहा था। अकबर का संरक्षक कौन हुआ? आमिर खुसरो, अब्दुल रहीम खान खाना, रहीम या बैरम खां। तो अकबर का सेनापति जो है बैरम खां अकबर का संरक्षक बना था। पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ? 1526, छप्पन, 1576 या 1578। तो पानीपत का देखिए प्रथम युद्ध हुआ 1526 और दूसरा युद्ध हो गया 1556, ठीक है, 1556। पानीपत का द्वितीय युद्ध किनके किनके बीच हुआ था? पानीपत का द्वितीय युद्ध किनके किनके बीच हुआ था? अकबर और हेमू, अकबर और महाराणा प्रताप, अकबर और सिराजुद्दौला या कोई नहीं, ठीक है। तो पानीपत का द्वितीय युद्ध जो था वो आपका किसके बीच हुआ? तो पानीपत का द्वितीय युद्ध आपका जो हो गया यहाँ पर अकबर और कह लीजिए आपका हेमू के बीच हो गया था, ठीक है। अब देखिएगा <clears throat> अकबर का सेनापति बैरम खां हेमू को पराजित किया था। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? तो हल्दी घाटी का युद्ध हो गया था आपका पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। हल्दी घाटी का युद्ध में कौन पराजित हुआ? तो देखिए <clears throat> हल्दी घाटी का युद्ध हुआ जो आपका अकबर और महाराणा प्रताप के बीच हुआ था, जिसमें महाराणा प्रताप का जीत हुआ, ठीक है। महाराणा प्रताप का जीत हुआ और अकबर का हार हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपका दो गो बी भी लिखा गया है, तो ये बी है, ये सी है और ये आपका डी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा कि हल्दी घाटी के युद्ध में कौन पराजित हुआ? तो अकबर पराजित हुआ। कौन पराजित हुआ? अकबर पराजित हुआ। ये सी नंबर इसका चला जाएगा, ठीक है। अकबर पराजित हो गया ना। अब देखिएगा हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर की ओर से कौन लड़ रहा था? राजा मान सिंह, राजा प्रताप, बैरम खां या वकील खान? तो राजा मान सिंह लड़ रहा था। जहांगीर के बचपन का नाम क्या था? जहांगीर के बचपन का नाम बदरुद्दीन, खुर्रम, सलीम या देखिए बचपन का नाम याद रखिएगा, सबके बचपन का नाम एगो ट्रिक हम दे दिए हैं। अब खुश है साली जहां, अरे कब खुश है? तो अब खुश है साली जहां। तो अकबर के बचपन का नाम देखिए बदरुद्दीन, ठीक है। और यहाँ पर खुश है साली जहां, शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम, और है जहां, जहांगीर के बचपन का खुश है, अब खुश है साली जहां, जहांगीर के बचपन का नाम साली, साली मतलब सलीम, तो जहांगीर के बचपन का नाम सलीम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सलीम। न्याय की जंजीर के लिए इतिहास में कौन प्रसिद्ध है? अकबर, जहांगीर, बाबर या औरंगजेब? तो न्याय की जंजीर के लिए जहांगीर को, ठीक है। जहांगीर न्याय की जंजीर के लिए प्रसिद्ध है। Sir Thomas Roe captain Hawkins किसके दरबार में आए थे? तो जहांगीर के दरबार में आए थे ना। जहांगीर की पत्नी का नाम क्या था? तो नूरजहां, शाहजहां, सैरानिसा या सैरा। तो जहांगीर की पत्नी का नाम नूरजहां था, नूरजहां, ठीक है। वास्तुकला के दृष्टि से किस शासक का शासनकाल स्वर्ण युग माना जाता है? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या बाबर। तो वास्तुकला के दृष्टि से यहाँ पर जो है शाहजहां का शासनकाल स्वर्ण युग माना जाता है। आगरा का ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? शाहजहां ने। दिल्ली का लाल किला का निर्माण किसने करवाया? शाहजहां यहाँ पर हो जाएगा। जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? शाहजहां ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बहुत ही बार बार वही चीज आया है। मुगल शासक का अंतिम पराक्रमिक शासक कौन था? औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर या बाबर। तो मुगल साम्राज्य का अंतिम पराक्रमिक शासक जो होगा वो आपका है यहाँ पर औरंगजेब। आपको हमने भाज सो भी लिखवा दिया। जिंदा पीर के नाम से किसको जाना जाता है? औरंगजेब को जाना जाता है। शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? फरीद था। शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? तो देखिए शेर शाह के बचपन को फरीद के नाम से बुलाया जाता था, इसको याद रख ले क्योंकि बचपन का नाम जो है एक आता ही आता है, आप लोग याद रखिए। शेर खां के नाम से किसको जाना जाता है? अकबर को, जहांगीर को, शाहजहां को, औरंगजेब को। तो शेर खां के नाम से किसको जाना जाता है? तो शेर खां के नाम से यहाँ पर जो जाना जाता है वो शेर शाह को जाना जाता है, लेकिन इसमें ऑप्शन कहीं नहीं है, ठीक है। अकबर, जहांगीर, शाहजहां, यानी इसमें कोई नहीं होगा। तो शेर शाह को ही शेर खां के नाम से जाना जाता है, क्योंकि दक्षिण बिहार के सूबेदार बहार खान लोहानी ने उसे एक शेर के आक्रमण से रक्षा करने के उपलक्ष्य में शेर खां की उपाधि मिला था। शेर खां की उपाधि शेर शाह को ही मिला है। शेर खां का पहला संघर्ष किसके साथ हुआ था? अकबर, बाबर, हुमायूं या कोई नहीं। तो देखिए शेर खां का लड़ाई जो है हमेशा हुमायूं के साथ चलता रहता था, इसलिए पहला संघर्ष जो है हुमायूं के साथ ही हुआ था। वो चुनार के किले पर कब्जा को लेकर के उसका हुमायूं के साथ पहला संघर्ष हुआ था। शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है? दिल्ली, जयपुर, सासाराम या कोई नहीं। तो शेरशाह का मकबरा बिहार के सासाराम में स्थित है। शेरशाह का मकबरा सासाराम बिहार में स्थित है। Grand trunk road, GT road का निर्माण किसने करवाया? शेरशाह, बाबर, औरंगजेब या किसने? तो शेरशाह ग्रैंड ट्रंक रोड का नाम शेरशाह ने करवाया है। जीटी रोड बार बार प्रश्न पूछा गया है।